हेलो गाइस, नेक्स्ट एपिसोड के स्टार्ट से पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। इसे अभी नेक्स्ट एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। चैंग वन जो याओ को लेकर ट्रेन से जा रही होती है क्योंकि ट्रेन से जल्दी पहुंचा जा सकता था। अब याओ जिसने पहले कभी भी ट्रेन का सफर नहीं किया था वो बिल्कुल भी अपने आप को संभाल नहीं पा रहा होता और चैंग वन भी उसे देखकर कह रही होती है कि आपको इस चीज को पकड़ना होगा, पर वो हैंडल को भी नहीं पकड़ रहा होता कि गिरने से बच जाए। अब चैंग वन भी उसको ये बात कहने के बाद अपनी बातें सुनाने लग जाते हैं कि मुझे सिर्फ एक तो चांस मिलना चाहिए ना, मैं दोबारा कभी भी ऐसी गलती नहीं करूंगी और बाकी मैं एक घंटे में आपको सिटी में पहुंचा भी दूंगी। यहाँ ट्रेन से उतरने के बाद हमें साइकिल लेनी होगी। ये सुनते साथ ही कहने लगता है कि जिस क्लाइंट से मैं मिलने के लिए जा रहा हूँ अगर वो मुझे इस हालत में देखेगा तो मेरे बारे में क्या सोचेगा। तो चैंग कहने लगते हैं कि हम साइकिल को पहले ही पार्क कर देंगे ताकि वो आपको ना देख पाए। पर अभी भी चैंग वन सिर्फ अपनी बात कर रही होती है तो या उसे कहने लगता है कि अगर मैं वहाँ पर एक घंटे में पहुँच जाता हूँ तो तुम्हारी बात सुनूंगा और तुम्हें टाइम भी दूंगा। अब ये भी सोच लेती है कि एक घंटे में पहुँचा कर रहेगी। जैसे ट्रेन से ये लोग उतरते हैं तो दोनों ही एक एक साइकिल ले लेते हैं और फाइनली अपनी डेस्टिनेशन पर पहुंच जाते हैं। वहाँ पर पहुंचने के बाद चैंग वन उसे अपना मोबाइल दिखाते हुए 45 मिनट्स में हम यहाँ पर पहुंच चुके हैं, अब आपको मुझे 10 मिनट देने होंगे ताकि आप मेरी बात सुन पाए और सोच पाए कि मुझे वापस से रखना है या नहीं रखना। ये बात कहने के बाद उसकी एक एक चीज उसे वापस दे रही होती है जो भी वो याओ की चीजें अपने साथ लेकर आई हुई थी, यहाँ तक कि उसको एक बुक भी देती है। अब वो अपनी सारी चीजें ले तो लेता है पर याओ उसे कहने लगता है कि मुझे मिस्टर शिन से मिलना था, पर अब मैं जब यहाँ पर हूँ तो मिस्टर शिन कंपनी में आएंगे तो तुम मेरी सेक्रेटरी बनकर उससे मिल लेना, क्योंकि अभी तक मेरी कोई भी सेक्रेटरी नहीं है, तो तुम्हें मेरे लिए ये काम करना होगा, फिर मैं तुम्हारे बारे में सोच लूंगा। अब ये बात सुनते ही चैंग वन तो फौरन से मान जाते हैं कि हाँ हाँ ठीक है। अब ये वापस घर पर आ चुकी थी और जैसे घर पर आकर मोबाइल यूज कर रही होती है तो इसकी माँ बगैर नॉक किए रूम में आ जाती है और आकर पूछने लगती है कि क्या तुमने शिनचाई से अभी तक बात किया या नहीं की। तो चैंग वन कहने लगती है कि मॉम मैं बात कर लूंगी, वो भी बिजी होता है और मैं भी काम में बिजी होती हूँ, तो हमें बात करने का कम ही टाइम मिलता है, पर मैं फिर भी आपके लिए बात करूंगी। तो उसकी माँ ये बात सुनने के बाद उसके पास से तो आ जाती और जब अपने रूम में आते हैं तो वहाँ पर चैंग वन के डैड उनसे कहने लगते हैं कि तुम्हें अपनी बेटी के रिलेशनशिप को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए, जहाँ पर तुम्हारी बेटी खुश है वहीं पर वो खुश रहेगी और तुम तो प्यार करने वालों को इलादा नहीं कर सकते, ये नहीं कह सकते हो कि उसे ब्रेकअप कर लेना चाहिए। तो कहने लगती है कि मैं क्यों नहीं कह सकती, मैं आखिर उसकी माँ हूँ, मुझे उसकी टेंशन होती है कि वो अच्छी लाइफ गुजारे, जो मैंने गलती किया उसे वो गलती नहीं करने दूंगी। मेरी आपसे शादी होगी पर मुझे क्या मिला, कुछ मिला है क्या मुझे? मैं चाहती हूँ कि मेरी बेटी के पास अपना इतना प्यारा घर हो और साथ में कार्स वगैरह भी हो और वो अपनी लाइफ में बहुत ज्यादा खुश है और अमीर भी हो, बस मेरी इतनी सी तो ख्वाहिश है। और जिस लड़की को वो पसंद करके बैठे उसके पास तो कुछ भी नहीं है। ये सब बातें करके तो उसने उसके डैड को ही चुप करवा दिया था और वैसे उनके शोल्डर में दर्द होने लग जाता है। ये देखते साथ ही उन्हें तो फिक्र होने लग जाती और कहने लगते हैं कि क्या पुरानी दर्द वापस आ गई है। ये कहकर उनकी मालिश करना स्टार्ट कर देती है। और चैंग वन जो शिनचाई को मैसेज करती है कि क्या तुम कल डिनर के लिए आ रहे हो, तो आगे से बताता है कि मैं काम में बिजी हूँ पर फिर भी मैं जैसी रात में फ्री होऊंगा तो डिनर के लिए आ जाऊंगा। ये मैसेज देखते साथ ही खुश हो जाती है कि फाइनली उसकी मॉम उससे खुश हो जाएंगी कि उसका बॉयफ्रेंड डिनर करने के लिए घर आ रहा है। और इधर हमें शिनचाई दिखाया जाता है जो अपने डैड का ड्राइवर बना हुआ था और डैड को काम के लिए लेकर जा रहा होता है। और डैड डैनी से कॉल पर बात कर रहे होते हैं और उससे कुछ चीजों के बारे में पूछे होते हैं, पर डैनिस कोई ना कोई बहाना लगाकर उसकी कॉल जब कट करता है तो मिस्टर शिन को तो उस पर गुस्सा आ रहा होता है और कहने लगता है कि किसी पर भी यकीन नहीं करना चाहिए। तो शिनचैन भी कहने लगता है कि हाँ, किसी पर भी अंदर यकीन नहीं करना चाहिए। तो उसके डैड कहते हैं कि क्या मैं तुम पर कर सकता हूँ? तो वह कहता है कि मैंने कब बोला कि मुझ पर कर सकते हैं और मैं आपके साथ अंदर नहीं जाऊंगा, मैं बाहर ही रहकर कार में आपका वेट करूंगा। तो वह कहते हैं कि अच्छा, तुम्हें ड्राइवर बनाकर मैं अपने साथ क्यों लेकर आया ताकि मैं तुम्हें अंदर ले जाऊं अपने साथ काम के लिए, इस तरह मैं तुम्हें बाहर तो नहीं छोड़ने वाला और अब मैं तुम्हारी ना नहीं सुनूंगा। ये कहकर उसको अपने साथ ले आते हैं। पर शिनजाई ने तो मास्क लगा लिया था, तो उसके डैड पूछने लगता है कि तुमने मास्क क्यों लगा लिया? तो कहने लगता है कि मुझे कोल्ड हुआ हुआ ना, तो मैं नहीं चाहता कि किसी और को मुझसे हो जाए, बस इसीलिए मैंने लगाया हुआ है। अब इसी तरह डैड के पीछे पीछे उनके साथ तो जा रहा होता है, पर रास्ते में वॉशरूम का बहाना करके वहाँ से चला जाता है। अब उसके डैड अकेले मीटिंग रूम में जाते हैं, वहाँ पर जाकर मिस्टर याओ के आने का वेट कर रहे होते हैं, पर मिस्टर याओ की जगह चैंगवन आती है जो उसकी आज के दिन के लिए सेक्रेटरी बनी हुई थी और आकर बताती है कि मिस्टर याओ आपसे नहीं मिल पाएंगे और उन्होंने पर्सनली मुझे भेजा है ताकि मैं आपसे आकर सॉरी कर पाऊँ। एकदम से उन्हें काम आ गया था जिसकी वजह से वो नहीं आ पाए। बाकी अगर आपने कुछ भी कहना हो तो आप मुझे कह सकते हैं, मैं आपका मैसेज उन्हें दे दूंगी। और इधर हमें शिनचाई दिखाया जाता है जो आप वॉशरूम से बाहर आ चुका था और बाहर आने के बाद अपना मुंह छुपाकर हर जगह से गुजरते हुए आ रहा होता है क्योंकि उसे पता होता है कि कहीं पर भी चैंगवा मिल सकती है। और जैसे ही वो मीटिंग रूम के बाहर आता है तो चैंगवा यहीं पर होती है, जिसे देखते साथ ही वो अपना फेस दूसरी तरफ करके वहाँ से जाने वाला होता है। वैसे उसके डैड उसे रोक लेते और कहते हैं कि यहाँ आओ। ये कहकर मिस्टर याओ की सेक्रेटरी मतलब चैंगवा से मिलवाते हैं और बताते हैं कि ये मेरा बेटा शिनजाई है। अब शिनजाई का नाम सुनते ही वो जल्दी से शिनजाई की तरफ देखने लगती क्योंकि मास्क की वजह से उसने पहले उस पर नोट नहीं किया था कि ये कौन है। और शिनजाई भी इसके सामने अपना मास्क उतार देता है। ये देखकर तो वो शौक होकर इसे इसके नेम से बुलाती है। अब दोनों को इस तरह एक दूसरे को देखते देखकर शिनचाई के डैड पूछने लगते हैं कि क्या तुम दोनों एक दूसरे को जानते हो? तो यहाँ पर शिनचाई चैंगवन के साथ होते हुए बताता है कि जी डैड ये मेरी गर्लफ्रेंड है। उसकी ये बात सुनकर उसके डैड तो शौक हो ही जाते हैं, पर शिनचाई तो इसके बाद अपने मुंह को छुपा रहा होता है क्योंकि उसे पता होता है कि अब उसकी खैर नहीं है। और मिस्टर शिन कहने लगते हैं कि क्या तुम्हारे मिस्टर याओ ने मेरे साथ काम करने के लिए इसलिए बोला क्योंकि उसे पता था कि उसकी सेक्रेटरी शिनचाई की गर्लफ्रेंड है। तो वह कहते हैं कि ऐसे कोई बात नहीं है, बल्कि मिस्टर याओ को तो पता भी नहीं है कि मेरा बॉयफ्रेंड कौन है और न ये पता है कि मेरे बॉयफ्रेंड की डैड क्या करते हैं। आप उन पर इस तरह का इल्जाम नहीं लगा सकते। और आपको बताऊं कि मुझे खुद इस बात का अभी पता चला है कि आप इसके डैड हैं, वरना इससे पहले मुझे भी नहीं पता था। हमें काम की बात करनी चाहिए, इन बातों को साइड में रख देना चाहिए। तो वह कहने लगते हैं कि चलो ठीक है, मैं काम की बात कर लेता हूँ। अभी यहाँ पर मिस्टर याओ तो नहीं है, तो जब वो आएंगे मैं उन्हीं से बात कर लूंगा।
ये कहकर वो वहाँ से जाने लगते हैं तो चैंगवन उन्हें साथ में छोड़ने के लिए जा रही होती है। जैसे लिफ्ट में उन्हें छोड़ देती है तो शिनजाई उसे वहाँ से जाने नहीं दे रहा होता, बल्कि उसे मनाने पर लग गया था और सॉरी कर रहा होता है कि मैंने तुमसे झूठ बोला। अब यहीं से दोनों में बहस स्टार्ट हो जाती है। वो कहने लगती है कि तुमने मुझसे झूठ बोला तो बोला क्यों? मैंने अपनी लाइफ के तीन साल तुम्हारे साथ गुजार दिया, पर तुम्हारी सारी बात तो झूठ पर थी ना। तुमने ये बोला कि तुम्हारी फैमिली पुअर है और तुम ही घर पर कमा रहे हो और तुम्हारी वो जॉब भी जाने वाली। ये बातें सुनने के बाद मैं तुम्हारी फ्यूचर प्लानिंग के बारे में सोची थी कि मुझे तुम्हारे लिए क्या करना चाहिए। मैं तुम्हारे लिए सेविंग्स बचा कर रखा करती थी ताकि वो शूज लेकर आऊँ जो तुम्हें पसंद है। उसके लिए मुझे रातों में भी जागना पड़ता था। और फिर जब तुम्हारा कोई इंटरव्यू आता था तो मैं अपनी बेस्ट फ्रेंड से भी कह दिया करती थी कि तुम्हें वो तैयारी करवा दे ताकि तुम इंटरव्यू पास कर लो। मैं तो हर टाइम बस तुम्हारे फ्यूचर के बारे में सोचती रहती थी, पर तुमने तो मेरे साथ सारा झूठ बोला ना। और ना ही तुम्हें अपनी शंघाई कंपनी का फूड पसंद था, इसीलिए मैंने तुम्हारे लिए खाना बनाना भी सीखा, वो भी तुम्हारे होम टाउन का खाना। पर तुमने तो रिलेशनशिप का स्टार्ट ही झूठ से किया था। वहाँ पर एक और पर्सन भी दिखाया जाता है जो इन दोनों की सारी बातें सुन रहा होता है कान लगाकर। और शिनजाई उसे कहने लगता है कि मैंने तुमसे सारा झूठ नहीं बोला, स्टार्टिंग में मैंने तुमसे झूठ बोला और उसके बाद उस झूठ को कवर करने की मैं तुमसे झूठ बोलता रहा। मैं पहले तुम्हें सब कुछ बताना चाहता था, पर मेरी फैमिली वाले कहने लगे कि तुम्हें ये अभी सब कुछ नहीं बताना चाहिए कि तुम कौन हो क्या हो, तुम्हें ये राज रखना चाहिए क्योंकि वो लड़की तुम्हें डंप करके भी जा सकती है। तो चैंगन तो इसकी ये बात सुनते कहने लगते हैं कि क्या तुम्हें मैं ऐसी लड़की लगती है जो तुम्हें पागल बनाकर चली जाएगी? तो वह कहता है कि मैं ऐसा नहीं सोचता था, मेरी फैमिली वाले सोचते थे, मुझे वो ना बताने पर मजबूर करते थे और बस अभी कुछ दिन पहले उन्होंने मुझे बोला कि मैं बता दूं, और तब मेरे अंदर बताने की हिम्मत नहीं थी क्योंकि आखिर तीन साल गुजर गए थे इस बात को। मुझे ये बात रियलाइज है कि मैंने गलती किया और मैं तुम्हें मना भी रहा हूँ, मैं तुमसे सॉरी करना चाहता हूँ, प्लीज मुझे एक बार माफ कर दो, अब तो कभी भी तुमसे झूठ नहीं बोलूंगा। अब ये सारी बातें सुनने के बाद हे भागते हुए याओ के पास आता और उसको सारी आकर बात बताता है कि शिनजाई चैंगवन के सामने गरीब बना हुआ था और आज उसका राज चैंगवन के सामने आ चुका है। चैंगवन इसी बात को लेकर उसे लड़ रही होती और वो उसे मना रहा था। अगर मैं चैंगवन की जगह होता तो उसको और भी बातें सुनाता, बल्कि उल्टा मार भी देता। पर याओ तो उसकी बात सुनने के बाद कहता है कि चैंगवन को मेरे ऑफिस में लेकर आओ। तो वह कहता है कि इस टाइम पर तुम्हें चैंगवन अपने ऑफिस में क्यों चाहिए? तो याओ कहने लगता है कि वो उसकी गर्लफ्रेंड हो या ना हो, पर वो दोनों एक दूसरे को जानते तो है ना, और अभी तो लड़ाई चल रही है, क्या पता उनकी लड़ाई ना हो और वापिस से वो गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बन जाए, तो इसलिए वो लड़की अभी भी मेरे काम की है, क्योंकि याओ असल में उसको अपने लिए यूज कर रहा था। अब जैसे चैंगवन आती है तो या उसे पूछने लगता है कि मीटिंग कैसी रही, तो वो बताते हैं कि मीटिंग तो ठीक थी, पर आज मुझे पता लगा है कि मिस्टर शिन मेरे बॉयफ्रेंड शिनचाई के डैड हैं और मुझे लगता है कि वो आपको रिजेक्ट भी कर सकते हैं, आपके साथ कोऑपरेशन ना करें, क्योंकि अभी अभी उन्हें भी यह बात पता लगी है। पर याओ तो उसकी सारी बातों को सुनकर खुश हो रहा होता है और ये उसे सॉरी कर रही होती है कि मेरी वजह से आपका बहुत बड़ा नुकसान भी हो सकता है। तो वह कहता है कि नहीं, ऐसी भी कोई बात नहीं है, तुम्हें इसके बारे में ज्यादा नहीं सोचना चाहिए, बल्कि मैं तुम्हारी जॉब के बारे में सोच रहा हूँ, जल्दी मैं सोच कर आंसर भी दे दूंगा कि मैंने तुम्हें जॉब पर रखना है या नहीं रखना। अब चैंगवन जैसे ही ऑफ करके घर की तरफ जा रही होती है, वैसे इसे अपनी मॉम का मैसेज आ जाता है जो पूछे होते हैं कि तुम और शिनजाई कहाँ पर हैं। अभी अपनी मॉम को क्या बताती है कि शिनजाई ने उससे कितना बड़ा झूठ बोला था, इसलिए पहले तो अपने डैड का वॉइस नोट सुनती है जिसमें उसके डैड कह रहे होते हैं कि तुम्हें कोई ना कोई प्लान से ही शिनजाई को यहाँ पर लेकर आना होगा, क्योंकि शिनजाई का पहला इंप्रेशन बहुत ही बुरा था। अब उसको तुम्हारी मॉम के सामने अच्छा इंप्रेशन रखना चाहिए ताकि वो एक्सेप्ट कर ले। ये बात सुनकर वो अपने डैड से कह देती है कि ठीक है डैड। और इधर शिनजाई दिखाया जाता है जो डैड के साथ घर पर तो पहुंच जाता है, पर उसके डैड आकर इसे कहने लगते हैं कि इसको सेक्रेटरी से प्यार हो गया है, इसलिए तो मेरी नाक कटवा दी है। जबकि शिनजाई कहने लगता है कि डैड आपको क्या हो गया है, उसको सेक्रेटरी कहकर तो ना बुलाएं, उसका नाम भी है। और उसके डैड तो उसकी बात सुनकर चले जाते हैं, पर शिनजाई की मॉम उसके पास आकर जरूर बैठ जाते हैं और कहने लगते हैं कि बेटा आगे जाकर तुमने अपने डैड के बिजनेस को संभालना है तो तुम्हें ऐसी लड़की चाहिए जो तुम्हारे काम में भी हेल्प करवाए। तो शिनजाई जब गुस्सा करने लगता है तो उसकी मॉम कहते हैं कि मैंने इसका बोला कि तुम्हें अभी उसको छोड़ देना चाहिए, बल्कि उससे बाद में ब्रेकअप कर लेना, ऐसा भी कोई इशू नहीं है। पर शिनजाई अपनी मॉम को बताने लगता है कि मैं अगर प्यार करता हूँ तो चैंगवन से करता हूँ और किसी से नहीं करता और किसी के बारे में सोच भी नहीं सकता। ये बात वो अच्छे से अपनी मॉम को समझा देता है। कहने लगता है कि आइंदा से इस टॉपिक पर बिल्कुल भी बात ना हो। वैसे उसके डैड वापस आ जाते तो ये अपने डैड की कड़वी बातों को सुनकर कहने लगता है कि आज मैं डिनर यहाँ पर नहीं करूंगा बल्कि मैं जा रहा हूँ। ये कहकर वहाँ से चला गया तो उसके जाने के बाद भी उसके डैड इसी के बारे में बात कर रहे होते और कह रहे होते हैं कि तीस साल का हो गया, पर देखो बच्चों वाला बिहेवियर इसके अंदर से बिल्कुल भी नहीं गया, अभी भी बातों पर गुस्सा करके बैठ जाता है, जबकि इसे अब इतनी बातों पर गुस्सा नहीं करना चाहिए। और इधर हमें चैंगवन दिखाई जाती है जो घर पर आ जाती तो उसकी मामा से पूछे लगते हैं कि शिनजाई कहाँ पर है, तो वो बताते हैं कि शिनजाई को ओवर टाइम का काम आ गया था इसलिए वो नहीं आ सकता, पर उसने आप लोगों के लिए चीजें भेजी हैं। ये कहकर सामान रख के वहाँ से चली जाती है अपने रूम में। उसके रूम में जाने के बाद चैंगवन की मॉम को तो शिनजाई पर बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ रहा होता है क्योंकि उन्होंने उसके लिए सिक्स डिफरेंट डिशेस बनाई हुई थी और कहने लगते हैं कि जो खाना मैंने बनाया अब उसका क्या होगा। तो उनके हस्बैंड कहने लगते हैं कि हम खा लेंगे ना, ऐसा भी क्या इशू है। पर उन्हें तो इतना गुस्सा आ रहा होता है कि शिनजाई को लेकर बातें किए जा रही होती है। कहने लगते हैं कि आज ही उसे ओवर टाइम आना था जब उसको खाने के लिए बुलाया हुआ था। चैंगवन भी ये सारी बातें अंदर से बैठकर सुन रही होती और अपनी मॉम की इतनी कड़वी बातों को सुनकर बाहर आ जाती है और आकर कहने लगती है कि अब मैं आप लोगों को सच बताऊंगी, मेरी उससे लड़ाई हुई है इसी वजह से वो नहीं आएगा। तो उसके डैड परेशान हो जाते हैं कि कितनी बड़ी लड़ाई हुई है, तो वह कहते हैं कि नहीं डैड इतनी बड़ी लड़ाई नहीं हुई, छोटी सी लड़ाई है और जल्दी ही हमारी दोबारा से सुलह भी हो जाएगी। पर उसकी मामू से कहने लगते हैं कि तुम्हें उसे ब्रेकअप कर लेना चाहिए, वो लड़का बिल्कुल भी अच्छा नहीं है और उसके पास कुछ भी नहीं है, तुम्हें बस उसको छोड़ देना चाहिए। उसकी मॉम तो बस यही चाहती थी कि चैंगवन उनके इशारों पर चलती रहे, जो वो कहें वो बस करती रहे। पर चैंगवन अब ये भी नहीं सुनना चाहती थी कि शिनजाई को इस घर में कितना गरीब समझा जा रहा है, जबकि वो गरीब भी नहीं है। और वैसे शिनजाई का सच बताने वाली होती है तो बाहर से शिनजाई की आवाज आ जाती है जिसे सॉरी कर रहा होता है। ये आवाज सुनते ही वो फौरन से विंडो से देखने के लिए जाती है तो वो इसके लिए फ्लावर्स लेकर आया हुआ था और सॉरी कर रहा होता है कि गलती मेरी थी, मुझे तुम्हें सच बताना चाहिए था। अब बाकी में मोहल्ले के लोग उसे देखने के लिए जमा हो जाते हैं कि यहाँ पर क्या चल रहा है और चैंगवन उसे चुप करवा रही होती है और उसके मॉम डैड भी वहाँ पर आ जाते हैं। मॉम तो शिनचाई को देखते उसे डांटने लग जाती है। तो वह कहने लगता है कि मुझे तुमसे झूठ नहीं बोलना चाहिए था कि मैं कितना अमीर हूँ और अपनी सारी प्रॉपर्टी भी उसे बता रहा होता है, पर उसकी माम को तो बिल्कुल भी यकीन नहीं आ रहा होता है कि शिनचाई के पास ऐसा कुछ भी है। तो कहने लगते हैं कि ये लड़का अभी तक देखो झूठ बोल रहा है, ये अमीर है भी नहीं और अपने आप को अमीर दिखा रहा है कि पता नहीं मैं कितना अमीर हूँ और मेरे पास कितनी चीजें हैं। पर उसके डैड कहते हैं कि ये सब बातें सच भी तो हो सकती हैं। तो चैंग फन से उसकी माँ पूछने लगते हैं कि बताओ ये सच है ये झूठ। पहले तो वो अपनी मॉम को कुछ नहीं बता रही होती और फिर अपनी मॉम को बता देती है कि ये सब सच है, वो सच में अमीर है और तीन सालों से वो मुझसे झूठ बोल रहा था कि वो गरीब है। पर उसकी मॉम तो इतनी ज्यादा खुश हो जाती है, कहने लगती है कि अब उसे सच तो बता दिया है ना, उसे तुम्हारे साथ गलती क्या किया है। पर चैंगवन अपनी मॉम को समझाने की ट्राई कर रही होती है कि मॉम उसने मुझे झूठ बोला, आप इस बात को क्यों नहीं समझ रही हैं। पर उसकी मॉम के लिए यही बहुत बड़ी खुशी की बात थी कि उसका दामाद अमीर है और चैंगवन को कह रही होती है कि तुम्हें उससे बात कर लेनी चाहिए, उसे माफ कर देना चाहिए। पर चैंगवन कहते हैं कि अगर आप इसको घर के अंदर लेकर आई या इसके साथ बिल्कुल भी हमदर्दी करने की कोशिश की तो मैं आप लोगों में से किसी को नहीं बुलाऊंगी। ये कहकर वहाँ से चली जाती है। पर चैंगवन की मॉम तो अभी भी वहाँ से नहीं जा रही होती। तो फौरन से चैंगवन के डैड विंडो वगैरह बंद करने लगते हैं कि हमें भी अब यहाँ से जाना चाहिए। बेचारा शिनचाई तो देखता रह जाता है कि ये क्या हो रहा है। और यहीं पर हमारा ये पार्ट भी एंड हो जाता है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना।